आम शान्ति, आम शान्ति, आम शान्ति, एक दूसरी घटना का भी जिक्र करेंगे आपसे, कि एक बार, मैं मुझे जाना था बैंगलॉर, पिरताजी के हमारी तबियत बहुत खराब होई थी, और डेर साल वो बैट पर थे, मतलब बैट पर ऐसे थे, कि वो हिल डूल भी नहीं सकते थे, बैठ भी नहीं सकते थे, इतनी तबियत उनकी खराब हो गई थी, क्योंकि, ब्रेन हेम्रेस होने के बाद में, उनकी कॉंप्लिकेशन बहुत बढ़ खे थे, बहुत जगे इलाज कराया, कानपूर में, पीजी आई में, फिर बैंगलॉर लेकर के गए, नहमन्स में, किसी ने मुझसे, उनके थोड़ी-थोड़ी प्रॉब्लम्स, उनको क्लिशन की होने लगे थी, एंग्जाइटी की होने लगे थी, तो किसी ने हमें बताया, कि आप बैंगलॉर में ऐसा है, नहमन्स में, जहां पर बहुत अच्छी तरह से टीट्मेंट हो जाता है, तो उनको बैंगलॉर लेकर जाना था, अब बैंगलॉर लेकर जाना है, तो हम लोगों का जो खान पान है, वो तो शुद्ध है, बैंगलॉर में अगर लेकर जाएंगे, तो कोई दो-चार दिन में वापस आना नहीं है, वहाँ पर जरूर लंबा समय लगेगा तो खाने पीने का क्या होगा तब तक यहाँ सेंटर खुल चुका था तो बाबा ने जो है फिर मैंने दादी को बोला दीदी को बोला दीदी आबू में थे दीदी वहाँ कोई अरेंजमेंट हो सकता है तो उन्होंने कहा कि हाँ मैं बात करती ही तो फिर कहा कि पास में जहां निमन से वहाँ पास में एक सेंटर तो है सेंटर क्या वो कीता पाटशाला है बहने दिन में सेवा पर जाती है और आप वहाँ जा सकते हो वो कितने दिन आपको सेवा देंगी मैं कहने सकते तो फिर थोड़ा संकल्प उपर नीचे हुआ पिताजी को लेकर के जाना है वहां जाना है और भोजन का अरेंजमेंट नहीं होगा घर से भी भोजन कितना बना के लेके जाएंगे क्योंकि दीदी ने कहा तब घर से सूखा बना के जाना वहां दोड़ धूप करेंगे तो कितने दिन का भोजन लेके जाएंगे संकल्प चलने लगे तो हमारी माता जीन लौकी माता ने कहा बिटिया फिर क्या करोगी अगर वहां भोजन नहीं मिला तो क्या करोगी फिर यह बत प्यच्जी की बीमारी, उपड़ से और समस्या, मैंने कहा कि देखिए मेरा नियम तो नहीं है ना यह, यह बाबा नी नियम बनाया है ना, तो बाभा जानें आपर नहीं बहुत गीता पाठ शाला की तो कि यह पूरा मास उसने हम भोजन होस्पिटल तो इसलिए बाबा कहते हैं वाहा हमारा परिवार वाहा बाबा वाह वाहा रामा वाहा हम पहले से ही संशय बुद्धी बन जाते हैं सोचने लग जाते हैं क्या होगा कैसे होगा मगर वो बैठा है ना उसने जिम्मेवारी उठाई है इस तरह से हमारी जिम्मेवारी उठाई और कदम कदम पर मदद मिल दी रही अब बिल लोग वही हूँ